नमस्कार, आप देख रहे हैं महुआ खबर और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। हमारे इस खास बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस बुलेटिन में आपको दिखाएंगे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की तमाम बड़ी खबरें। देखें हमारी ये बुलेटिन। राजस्थान के लालसोट में सार्वजनिक सभा को सीएम योगी ने किया संबोधित। कांग्रेस पर योगी ने साधा निशाना, कहा संदिग्ध आतंकवादियों पर नरम रुख अपनाती है कांग्रेस। जनसभा के दौरान विपक्ष पर हमलावर हुए यूपी के मुखिया योगी आदित्यनाथ, कहा कांग्रेस नहीं चाहती है कि देश की समस्याओं का हो समाधान। साथ ही सीएम योगी ने दिया आतंकियों का राम नाम सत्य का पैगाम। अमेठी से BJP सांसद स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी पर बोला जोरदार हमला, कहा राहुल गांधी ने वायनाड लोकसभा सीट से चुनाव जीतने के लिए लिया पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की मदद। सपा कार्यालय पहुंचे कांग्रेसी नेता अखिलेश यादव से की मुलाकात, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय सहित कई दिग्गज नेता रहे मौजूद। शिवसेना सांसद संजय राउत ने साधा यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ पर निशाना, कहा यूपी की हालत है गंभीर, योगी जी यूपी में ही रहना चाहिए। चुनावी प्रचार के बीच आजम के गढ़ रामपुर पहुंचे BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, जनसभा को किया संबोधित, BJP के लिए वोट अपील करते नजर आए नड्डा। यूपी के रामपुर से जेपी नड्डा ने भरी चुनावी हुंकार, योगी का ऐलान, आतंकियों का राम नाम सत्य तय। स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को दिया करारा जवाब। अखिलेश यादव ने की कांग्रेसी नेताओं से मुलाकात। मोदी योगी की सभा से जयंत चौधरी ने बनाई दूरी। वरुण का टिकट कटने पर मां मेनका ने दी प्रतिक्रिया। लोकसभा चुनाव का प्रचार अभियान अपने चरम पर है। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी है। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राजस्थान के लालसोट में सार्वजनिक सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर संदिग्ध आतंकवादियों पर नरम रुख अपनाने का आरोप लगाया और इसे देश की सबसे बड़ी समस्या बताया। यूपी के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने जनसभा के दौरान विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि कांग्रेस खुद एक समस्या है। कांग्रेस नहीं चाहती है कि देश की समस्याओं का समाधान हो। कांग्रेस गरीबों को भूखा मारती और आतंकवादियों को बिरयानी खिलाती थी। इसके साथ ही सीएम योगी ने कहा, हम राम राम भी कहते हैं और आतंकियों का राम नाम सत्य भी करते हैं। लोकसभा चुनाव में BJP के मिशन 400 के पार के तहत BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने आजम के गढ़ रामपुर में चुनावी हुंकार भरी और जनसभा को संबोधित किया। नड्डा ने भमौरा के शिव मंदिर को नमन करते हुए अपनी बात शुरू की। इस दौरान उन्होंने राजा राम सिंह को कठौरिया को भी नड्डा ने भमौरा के शिव मंदिर को नमन करते हुए अपनी बात शुरू की। इस दौरान उन्होंने राजा राम सिंह को याद किया। साथ ही जेपी नड्डा ने कहा कि एक वक्त था जब रामपुर में कानून की हालत बदतर थी, लेकिन आज स्थिति बदल गई है। जेपी नड्डा ने जनता से BJP को वोट देने की अपील भी की।
अमेठी से BJP सांसद स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी पर जोरदार हमला बोला है। स्मृति ईरानी ने कहा, राहुल गांधी ने वायनाड लोकसभा सीट से चुनाव जीतने के लिए पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की मदद ली। यह वही पीएफआई है जिसने हिंदू नेताओं को मारने के लिए हिट लिस्ट तैयार की थी। लखनऊ में सपा कार्यालय पहुंचे कांग्रेसी नेता। मिली जानकारी के मुताबिक कांग्रेस पार्टी का प्रतिनिधिमंडल अखिलेश यादव से मिलने के लिए पहुंचा। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय, यूपी प्रभारी अविनाश पांडे समेत तमाम अन्य नेता सपा कार्यालय पहुंचे। शिवसेना सांसद संजय राउत ने यूपी CM योगी आदित्यनाथ पर जुबानी वार किया है। चुनावी रैली में शिवसेना सांसद ने निशाना साधते हुए कहा कि यूपी की हालत गंभीर है, उन्हें वहीं रहना चाहिए। यूपी की स्थिति जितनी दिख रही है उससे कई ज्यादा गंभीर है। दरअसल योगी आदित्यनाथ मुंबई के विदर्भ क्षेत्र में चुनावी रैली में शामिल होने आ रहे थे। चुनावी रैली से पहले ही शिवसेना सांसद संजय राउत ने सीएम योगी पर तंज कसा। सहारनपुर और बिजनौर रैली में आरएलडी के मुखिया जयंत चौधरी की गैर मौजूदगी पर सियासी चर्चा तेज हो गई है, जबकि मेरठ की रैली में पीएम के साथ और मुजफ्फरनगर के रैली में अमित शाह के साथ और बागपत की रैली में योगी के साथ जयंत चौधरी मंच साझा कर चुके हैं। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिर जाट वेस्ट में पीएम मोदी की सहारनपुर और सीएम योगी की बिजनौर में रैली से जयंत ने दूरी क्यों बनाई, आखिर क्या मजबूरी रही? पूर्व केंद्रीय मंत्री और सुल्तानपुर से BJP प्रत्याशी मेनका गांधी ने बेटे वरुण गांधी का टिकट कटने पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि तीन बार के सांसद बेटे वरुण को प्रत्याशी नहीं बनाए जाने को लेकर ना तो कोई हैरानी है और ना ही कोई परेशानी। उन्होंने भरोसा जताया है कि वरुण जो भी करेंगे वो देश के लिए सकारात्मक ही कार्य करेंगे। गाजीपुर में मुख्तार अंसारी की मौत पर शोक व्यक्त करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए अफजाल अंसारी ने यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य पर निशाना साधा। अफजाल अंसारी ने कहा कि 16 मुकदमे केशव प्रसाद मौर्य पर हैं। इसके साथ ही अफजाल ने कहा कि खुद 302 के मुस्लिम और माफिया रहे हैं केशव प्रसाद मौर्य। बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और मायावती के भतीजे आकाश आनंद ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव पर तंज कसा। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कई सीटों पर प्रत्याशी बार-बार बदले जाने को लेकर आकाश ने कहा है कि जो पार्टी ही नहीं चला पा रहे हैं वो सरकार क्या ही चलाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने आगे कहा कि सुनने में आता है कि वो हर एक सीट पर चार-चार कैंडिडेट्स को कमिटमेंट कर रहे हैं, जो कायदे से तौर तरीके से चुनाव नहीं लड़ा सकते, अपनी पार्टी नहीं चला सकते, वो सरकार क्या ही चला लेंगे।
लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच उत्तर प्रदेश के पूर्व कार्यवाहक डीजीपी विजय कुमार ने BJP की सदस्यता ग्रहण की। विजय कुमार ने डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ली। यूपी में अभी 12 सीटें हैं, जहां से BJP ने अभी अपने उम्मीदवार घोषित नहीं किए हैं। माना जा रहा है कि विजय कुमार को मछली शहर या कौशाम्बी से पार्टी उम्मीदवार बना सकती है। बागपत में आरएलडी विधायक मदन भैया समेत 100 अज्ञात के विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया गया है। बगैर अनुमति के चुनावी सभा करने के चलते आचार संहिता उल्लंघन का मुकदमा दर्ज किया गया है। एनडीए प्रत्याशी के लिए वोट मांगने के लिए आयोजित की गई सभा थी ये। खेकड़ा थाना क्षेत्र के अहमदनगर गांव में इस सभा का आयोजन किया गया था, जिस पर बड़ी कार्रवाई हुई है। खबर अंबेडकर नगर से है, जहां नौनिहालों ने मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए रैली निकाली। पहले मतदान फिर जलपान का आह्वान किया। इस दौरान छात्र छात्राओं ने सभी लोगों को नारे के जरिए मतदान करने के लिए जागरूक किया। एक तरफ केंद्र सरकार से लेकर यूपी सरकार बिजली को लेकर दावा करती है कि यूपी में बिजली व्यवस्था काफी बेहतर है, वहीं दूसरी तरफ यूपी की बिजली की व्यवस्था की पोल खोलते ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सिकंदरपुर का चित्र सामने आया, जहां लगभग तीन वर्षों से अंधेरे में सिकंदरपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र चलने को मजबूर है। प्रशासन पर सबकी निगाहें टिकी हैं कि कब धरातल पर सारे वादे पूरे होंगे। BJP विधायक डॉक्टर राजेश्वर सिंह ने राजधानी लखनऊ में CM योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। उन्होंने इस मुलाकात की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। BJP विधायक ने फोटो शेयर कर उसके कैप्शन में लिखा कि अटल राजनेता, साहसी कर्मयोगी, तपस्वी, धर्म योद्धा आदरणीय योगी जी का मार्गदर्शन सदैव जनसेवा हेतु नई ऊर्जा एवं स्फूर्ति प्रदान करता है। इसके साथ ही उन्होंने आगे ये भी लिखा है कि इस पत्र के माध्यम से वो उत्तर प्रदेश में देश के सबसे पहले एआई कमीशन की स्थापना के लिए आग्रह कर रहे हैं। आपको बता दें कि देश के सबसे अग्रणी राज्य उत्तर प्रदेश में एआई का नियोजित उपयोग कानून व्यवस्था, शिक्षा, स्वास्थ्य, यातायात और युवाओं को रोजगार दिलाने में सहायक सिद्ध हो सकता है। गोरखपुर के बीआरडी मेडिकल कॉलेज में सह आचार्य समेत अड़तीस पर केस दर्ज हुआ है। सभी पर डकैती, तोड़फोड़ और बलवा के आरोप में केस दर्ज हुआ है। मेडिकल स्टोर संचालक प्रशांत कुमार की तहरीर पर यह केस दर्ज किया गया। ललितपुर में अन्नपूर्णा सेवा संघ के नौवें स्थापना दिवस समारोह आयोजन किया गया। इस दौरान अतिथियों और संरक्षकों की उपस्थिति में आयोजन संपन्न कराया गया। वहीं इस खास मौके पर अन्नपूर्णा रथ निशुल्क शव वाहन सेवा का शुभारंभ भी हुआ।
बलिया में 70 से ज्यादा पीआरडी जवानों ने अपनी मांगों को लेकर चुनाव और ड्यूटी के बहिष्कार का ऐलान कर दिया है। दरअसल पीआरडी जवानों का कहना है कि पहले उनकी ड्यूटी 15 किलोमीटर के भीतर लगाई जाती थी, जबकि नए नियम के मुताबिक अब उनकी ड्यूटी 60 से 70 किलोमीटर दूर तक लगाई जा रही है। पीआरडी जवानों का कहना है कि शासन प्रशासन उनकी मांगों को नहीं पूरा करेगा तो जवान लोकसभा चुनाव और ड्यूटी का बहिष्कार करेंगे। यूपी को लेकर मौसम विभाग ने नया अपडेट जारी कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आगामी कुछ दिनों तक मौसम में व्यापक फेरबदल के आसार रहेंगे। वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मौसम शुष्क रहेगा, जबकि यूपी के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती है। 9 अप्रैल से 12 अप्रैल तक हल्के से मध्यम बारिश के आसार हैं। अंबेडकर नगर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बदमाशों की घेराबंदी कर ये बड़ी कार्रवाई की थी। वहीं इस दौरान बदमाशों ने पुलिस पर फायर किया, जिसकी जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने बदमाशों के पैर पर शूट किया। इस दौरान दो बदमाश घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए महुआ खबर।